तो दोस्तो वक्त आ गया है और कुछ नए आप्स आपको बताने का जी हाँ हम हर हफते या दो हफते में एक बार ऐसे यह करते हैं top best apps, unique apps आपके लिए लेके आते हैं तो इस हफते भी हम ला रहे हैं आपके लिए तीन ऐसे apps जो आपके phone को और भी smart कर देंगे और आपको भी बहुत smart कर देंगे जी हां, ये वीडियो आप देखते रहिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले subscribe प्राइब जरूर कर लिजेगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो ऐसे हम बहुत सारे वीडियो आप तक पहुचाने वाले हैं हर रोज वीडियो अपलोड करते हैं आपके लिए तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले और ये यजा आया यह आप इसंतेमाल करते हुए इस यह का नाम है एक्स-प्रेशो एक्स-प्रेसो गर давай बेजता सकते हैं यह वह सर्फ आपका अवतार बनाता है और और आप शहेर कर सकते लेकिन और दम सा आवतार नहीं है वो आप उसको कस्टमाईज कर सकते हैं आपके जैसे लेकिन उसके उपर मेसेजिस वगरे डालके WhatsApp, Facebook Messenger और सब जगव पे आप शेर भी कर सकते हैं मैं दिखाता हूँ आपको कैसे तो सबसे पहले तो आप आप ओपन कीजिए Expresso है नाम याप का उसके बाद में उसके बाद में आप आपका अवतार बनाईए जी हाँ onboard कैसे बनाना है यह देखिये इदर जाईए यह है ilamion अ कर रहे हैं यह आम् Dennis क्रिंए उसके बाद में आपके सकते हैं लाल चाहिए तो लाल डाल सकते हैं यह देखिए सफेद चाहिए तो सफेद भी डाल सकते हैं लेकिन मुझे पता है आपको सफेद नहीं चाहिए तो चलो मैं काले बाल डालता हूं मेरे जैसे काले हैं ना काले बाल आपको मुझ कैसी चाहिए ऐसी ऐसी चोटी सी दालता हूँ मेरे जैसे दाड़ी तो है नहीं लेकिन मैं यह वाली डालता हूँ यह उसके बाद में आपकी जो आइब्रोज हैं बड़े हैं चोटे हैं उस हिसाब से आप डाल सकते हैं आपकी आँक बड़ी है चोटी है यह देखिए चेंज हो गया मैंने बड़ी आँख रख दी यह मैंने मेरा अवतार बना दिया और मैंने यह सेव और प्रोसीड कर दिया तो दोस्तों अब आपका अवतार बन गया है और आप अभी उस अवतार के साथ क्या करेंगे आपको शेर करना है जो भी आपको बोलना है दोस्तों को ट्रैकिन टेक, ठीक है, और मैंने दबा दिया, यह अभी जनरेट करेगा मेरे अवतार के साथ, यह देखिए, अलग-अलग टाइप के अवतार, अब मैं यह शेर कर सकता हूँ, यह जो अवतार है, यह मैं वाटसेप पे, फेस्बूक पे, फेस्बूक लाइट पे, इमेल पे, सेव भी कर सकते हैं, यह देखिए, मैंने यह सेव कर दिया, यह वाला भी अब मैं सेव करने वाला हूँ, यह भी सेव कर दिया, वो जिफ बनाता है, इमेज बनाता है, और सेव कर देता है, आप कभी भी चाहिए, तब वो शेर कर सकते हैं आपके दोस्तों के साथ, तो यह है एक्स्प्रेसो अवतार वाला एप जो आप इस्तिमाल कीजिए और लोगों को मेसेजिज बेज़िए कुछ अलग टाइप का चलिए अब चलते हैं गैलरी में और देखते हैं दोस्तों ये जो दूसरा एप है वो जो है वो आपके फोन को सुन्दर बना देगा जी हाँ आपने बहुत सारे वाल पेपर के अप्स तो इस्तेमाल किए होंगे लेकिन ये जो है वो सही में आपका जो पोन है बहुत ही सुन्दर देखे गए especially जो आपके आइकन्स है बहुत बार क्या होता है जो वाल पेपर होते हैं इतना सारा चीज होता है उसके उपर आप icons नहीं देख सकते हैं तो उसके लिए एक app है जिसका नाम है Muzi M-U-Z-E-I मैं सब apps के link description में दे रहा हूँ आप जाके देख सकते हैं डाउनलोड भी कर सकते हैं तो यह जो Muzi app है यह क्या करता है यह famous painters और drawing करने वाले लोगों के paintings लाता है और आपके हर रोज एक या दो आप set कर सकते हैं जैसे चाहिए वैसे और फिर वो blur कर देता है पीछे से बहुत ही सुन्दर दिखता है देखिए तो यह जो Muzi app है यह देखिए यह है actual painting लेकिन जब मैं यह इसे बंद करता हूँ तो वो blur हो जाता है उतना ही नहीं आप blurriness वगेरे सब control कर सकते हैं आप यह ज़रूर डाउनलोड कीज़े बहुत सुन्दर दिखता है रोज अलग-अलग आपको wallpapers मिलेंगे आपको क्या करना है जाना है इधर और कस्टमाइज करना है featured art तो featured art जो होता है artist लोगों का painters लोगों का उनके सब दिखते हैं या फिर आप खुद के photo अगर मैं यह करूँगा तो my photos वो देगा लेकि मुझे मेरे photos नहीं चाहिए तो मैं featured art डाल रहा हूँ अब यह देखिए इसमें मैंने यह art डाल दिया और दोस्तों इसका जो blurriness है वो भी आप change कर सकते हैं तो blur कितना होना चाहिए मैंने कम कर दिया यह देखिए कम हो गया blurriness ज़्यादा चाहिए ज़्यादा हो गया ज़्यादा blurr होंगे तो आपके जो नाम है icons के वो clearly दिखेंगे आपको तो मुझे mid में रखना अच्छा लगता है यह देखिए इतना blurriness ठीक है dim कर सकते हैं आप dark हो जाए गया है यह देखिए dark हो गया अगर bright चाहिए एक दम तो bright हो गया grey color में चाहिए black and white चाहिए तो आप वो कर सकते हैं यह देखिए new wallpaper notification and apply blur on lock screen यह भी है इसमें तो यह जो है एक app wallpapers के लिए जरूर try कीजेगा मुझे बहुत अच्छे in fact मैं कम से कम 6-8 महेने से इस्तिमाल कर रहा हूँ आप भी इस्तिमाल करके हमें बोलिए आपको कैसे लगा दोस्तों यह अगला जो एप है pause आपका phone वो super charge कर देगा super hero बन जाएंगे आप और उससे भी बड़ा super hero बन जाएगा आपका phone दोस्तों आपने IFTTT का नाम सुना है web app है लेकिन phone पे जो app है IFTTT का बहुत ही अच्छा है basically आप कुछ भी कर सकते हैं जी है superman के जैसे ही आपको phone भी कुछ भी कर सकता है मैं आपको example देता हूँ तो मैंने खोला यह IFTTT तो यह बोलता है 21 applets for your phone get notified when the top app becomes free in apple app store तो अगर आपके पास iPhone है तो वो आपको अपने आप बता देगा कि भाई free app आज आ गया है आप डाउनलोड कीजे ऐसे हजारो अलग अलग recipes बोलते हैं वो recipes हैं इसके अंदर for example unmute phone when leaving work तो अगर आप काम पे हैं आपको phone mute पे रखना है तो automatically कर देगा आप काम से जाते हो तो unmute करना है वो अपने आप कर देगा so सब आपके जो काम है जो आप phone पे करते हैं उसको आप automate कर सकते हैं आप खुद की recipe भी बना सकते हैं इसमें जो चाही हो कर सकते हैं जैसे मैं घर पे पहुचूंगा तो alarm बजा देना या सुबह 7 बजे का alarm रोज बजा देना या फिर अगर मैं रात को 8 बजे सोता हूं तो अपने आप डोज मोड में फोन को डाल दीजेगा ऐसे इतने सारी चीजे कर सकता है आप पूछिए मत देखते हैं turn off mobile wifi outside home तो outside home जाएंगे तो wifi अपने आप बन कर देगा get notified of new IFTT updates वो मिलेगा Wikipedia word of the day Wikipedia का word of the day होता है तो मुझे notify कीजेगा automatically unmute your android when you get back home turn on wifi and turn off mobile data when I need enter home तो घर में जाने के बाद automatically mobile data बन कर देगा wifi चालू कर देगा ऐसे इतने सारे recipes है वो आप इस्तिमाल कर सकते हैं और आपको क्या करना है सिर्व उसके उपर click करना है और turn on करना है यह ऐसे यह देखिए यह turn on हो गया अब क्या होगा जैसे ही मैं घर पे जाओंगा यह देखिए वो क्या करता है वो maps का आपका location देखता है घर का location मार्क करता है और जब आप घर पे पहुचेंगे तो automatically wifi ओन कर देगा mobile data बन कर देगा तो यह ऐसे बहुत सारे मैं अभी इधर तो नहीं बता सकता है लेकिन जो आप सोच सकते है कि मेरा iPhone ने करना चाहिए automation of tasks वो यह कर देगा आप ज़रूर IFTTT को try कीजे और हमें बताईए अगर कुछ सवाल है तो भी ज़रूर पूछ लीजेगा हमें तो दोस्तों यह थे तीन apps इस हफते के अगले हफते में हमारे पास अल्रेडी तीन ऐसे जबरदस्त apps है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा अगले वीक वाले apps देखने के लिए अल्रेडी ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा